अस्सलाम वालेकुम। अब हम बात करने वाले हैं जो Peptidelinkage या पेप्टाइड बॉन्ड होती है उसकी formation किस तरीके से होती है और उसकी ब्रेकडाउन किस तरीके से होती है, उसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए, हमें कह रहा है कि the protein or polypeptide chain is formed by linking amino acids by peptide bond. कह रहा है कि हमारे पास जो protein होता है या फिर पॉलीपेप्टाइड चेन, मतलब एक पॉलीपेप्टाइड चेन का मतलब होता है कि बहुत सारे अमाइनो एसिड वाली जो चेन होती है, एक पूरी चेन जिसमें बहुत ज़्यादा अमाइनो एसिड्स हो, तो ऐसी चेन को हम कहते हैं पॉलीपेप्टाइड चेन। तो protein या जो पॉलीपेप्टाइड चेन होता है, सही है, वो कैसे बनता है? वो बहुत सारे अमाइनो एसिड्स जब आपस में लिंक होते हैं पेप्टाइड बॉन्ड के थ्रू तभी बनता है, सही है। मतलब कि हमारे पास जब बहुत ज़्यादा अमाइनो एसिड आपस में पेप्टाइड बॉन्ड बनाएंगे और लिंक होंगे तो तभी हमारे पास protein की या पॉलीपेप्टाइड चेन की formation होती है। तो अब हमारे पास पेप्टाइड बॉन्ड किस तरीके से बनता है दो अमाइनो एसिड्स के दरमियान? तो देखिए, हमारे पास कोई भी दो अमाइनो एसिड होते हैं तो उनके दरमियान जो पेप्टाइड बॉन्ड बनता है वो ऐसे बनता है कि एक जो हमारे पास अमाइनो एसिड होता है उसका अमाइनो ग्रुप इन्वॉल्व होता है, दूसरे का कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप इन्वॉल्व होता है। मतलब होगा क्या कि एक जो हमारे पास अमाइनो एसिड है उसका अमाइनो ग्रुप दूसरे अमाइनो एसिड के कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप के साथ रिएक्ट करेगा और नतीजे में उन दोनों ग्रुप्स के दरमियान हमारे पास formation होती है किसकी, एक पेप्टाइड बॉन्ड की formation होती है और इसके दौरान हमारे पास एक वाटर का मॉलिक्यूल रिलीज़ होता है। मतलब किस तरीके से अमाइनो एसिड्स के दरमियान पेप्टाइड बॉन्ड की formation होती है, तो हमारे पास एक का अमाइनो ग्रुप लिंक होता है दूसरे अमाइनो एसिड के कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप के साथ और नतीजे में वाटर का मॉलिक्यूल रिलीज़ होता है और एक पेप्टाइड बॉन्ड की formation होती है। देखिए, हमारे पास ये एक ग्लाइसिन अमाइनो एसिड है, दूसरा एलेनिन है, ये दोनों आपस में मिल रहे हैं, इनके आपस में लिंकेज हो रही है। कैसे हो रही है? देखिए, ये अमाइनो एसिड है, इसका कार्बोक्सिल ग्रुप इन्वॉल्व है और इसका अमाइनो ग्रुप इन्वॉल्व है। तो हुआ क्या, यहाँ से हाइड्रोक्सिल निकला, मतलब एक अमाइनो एसिड से हाइड्रोक्सिल ग्रुप निकला उसके कार्बोक्सिल एसिड ग्रुप से, और दूसरा जो हमारे पास अमाइनो एसिड है उसके अमीनो ग्रुप से यहाँ से हाइड्रोजन रिमूव हुआ। तो क्या हुआ, ये दोनों रिमूव हो गए, एक से हाइड्रोक्सिल निकला, दूसरे से हाइड्रोजन, तो नतीजे में formation हो गई वाटर की, तो वाटर का रिमूवल हुआ। और इसके नतीजे में हमारे पास ये जो हमारे पास कार्बोक्सिलिक एसिड वाला जो हमारे पास कार्बन है इस अमाइनो एसिड का उसके, और ये जो हमारे पास दूसरा अमाइनो एसिड है उसका जो अमाइनो ग्रुप है उसका ये जो नाइट्रोजन है, इन दोनों के दरमियान क्या बन गया, एक कोवेलेंट बॉन्ड बन गया, जैसे कि आप, आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है कार्बन नाइट्रोजन के बीच में बॉन्ड बन गया। तो ये जो हमारे पास बॉन्ड है जो कि किसके बीच में बन रहा है, कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में। कार्बन एक अमाइनो जो एसिड है उसके कार्बोक्सिलिक एसिड वाला है, दूसरा जो ये नाइट्रोजन है ये हमारे पास अमाइनो ग्रुप है दूसरे अमाइनो एसिड का, उसका नाइट्रोजन है। तो इन दोनों के दरमियान हमारे पास ये बॉन्ड बना है जो कि with the removal of water बना है। तो इस बॉन्ड को हम कहते हैं, क्या कहते हैं, पेप्टाइड बॉन्ड कहते हैं।
तो ये जो यहाँ पे हमारे पास डाइपेप्टाइड बना है, यहाँ पे एक अमाइनो एसिड था, दूसरा था, सही है। तो ये हमारे पास कौन सा है, ये है ग्लाइसिल एलेनिन। इसके अंदर दो अमाइनो एसिड सब यूनिट है और इसी वजह से इसको हम क्या कहते हैं, डाइपेप्टाइड, मतलब दो अमाइनो एसिड से बना हुआ है, पेप्टाइड है। सो हमारे पास ये जो डाइपेप्टाइड है इसके अंदर अब हमारे पास एक एंड पे अमाइनो ग्रुप है, दूसरे एंड पे क्या है, कार्बोक्सिल, कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप है। तो दो ग्रुप इसके अं-, अंदर हमारे पास है, एक एंड पे इसमें अमाइनो ग्रुप है, दूसरे एंड पे हमारे पास इसमें कार्बोक्सिल ग्रुप है, ठीक है। तो अब ये जो है ना हमारे पास अमाइनो ग्रुप, ये फर्दर दूसरे अमाइनो एसिड के कार्बोक्सिल ग्रुप से अटैच हो सकता है, और ये जो कार्बोक्सिल ग्रुप है ये हमारे पास बॉन्ड बना सकता है दूसरे अमाइनो एसिड के अमाइनो ग्रुप से। तो उसका मतलब कि हमारे पास ये जो डाइपेप्टाइड है जो इससे फर्दर अमाइनो एसिड अटैच हो सकते हैं, बिकॉज इसके एक एंड में अमाइनो ग्रुप पड़ा है जो कि दूसरे अमाइनो एसिड के कार्बोक्सिल ग्रुप से अटैच हो सकता है, दूसरे एंड पे इसके कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप अटैच है जो कि हमारे पास किससे अटैच हो सकता है, दूसरे अमाइनो एसिड के अमाइनो ग्रुप से बाइंड हो सकता है। तो इसी वजह से हमारे पास इस डाइपेप्टाइड से दूसरे अमाइनो एसिड आके इसके एंड्स पे अटैच हो सकते हैं और इस तरीके से ट्राईपेप्टाइड मतलब तीन अमाइनो एसिड्स वाला कंपाउंड या फिर टेट्रापेप्टाइड्स बन सकते हैं। तो वही आगे हमें बता रहा है, कह रहा है कि इस डाइपेप्टाइड के अंदर अमाइनो ग्रुप है एक एंड पे और दूसरे पे कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप है इस मॉलिक्यूल के दूसरे एंड पे। In this way both reactive parts are again available, दोनों हमारे पास रिएक्टिव पार्ट्स मतलब अमाइनो ग्रुप और कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप जो कि इन इस पेप्टाइड बॉन्ड की formation में रिस्पॉन्सिबल होते हैं वो अभी भी अवेलेबल हैं फॉर फर्दर Peptidelinkage, मतलब अगर फर्दर Peptidelinkage बननी है तो वो बन सकती हैं। और इस तरीके से हमारे पास टेट्रापेप्टाइड, पेंटापेप्टाइड और इस तरीके से बहुत बड़ी पॉलीपेप्टाइड चेन्स बन सकती हैं। फिर कह रहा है कि हमारे पास ये जो पॉलीपेप्टाइड चेन्स बनती हैं ये किस तरीके से टूट सकती हैं। तो जो पॉलीपेप्टाइड चेन होती है कोई भी, वो टूटती कैसे है? वो तभी टूटेगी जब उसके अंदर जो अमाइनो एसिड है उनके बीच में जो बॉन्ड है वो टूटेगा। तो जब हम पेप्टाइड बॉन्ड को तोड़ेंगे तो हमारे पास पॉलीपेप्टाइड चेन टूट सकती है। तो वो किस तरीके से हमारे पास पेप्टाइड बॉन्ड की breaking होती है, तो उस प्रोसेस को हम कहते हैं हाइड्रोलाइसिस। क्या कहते हैं हम? Hydrolysis with the help of hydrolytic enzymes. Hydrolysis का मतलब होता है वाटर की एडिशन। तो अब ये जो हमारे पास बॉन्ड बना था वो कब बना था? जब वाटर का रिमूवल हुआ था। तो वाटर की एडिशन जब होगी, मतलब कि हाइड्रोलाइसिस होगी, तभी हमारे पास वो पेप्टाइड बॉन्ड टूटेंगे और उसके नतीजे में पॉलीपेप्टाइड चेन जो है वो ब्रेक हो जाएगी, अमाइनो एसिड अलग-अलग हो जाएंगे। और इसमें हाइड्रोलाइटिक जो एंजाइम्स होते हैं वो इस रिएक्शन को कैटलाइज करते हैं। The protein chain can be broken down into small chain of more than ten amino acids called peptones. मतलब एक बड़ा हमारे पास protein है, सबसे पहले तो वो टूटेगा छोटी छोटी चेन्स के अंदर, तो वो जो हमारे पास स्मॉल चेन होती है दस अमाइनो एसिड से ज़्यादा वाली, तो उन चेन्स को हम कहते हैं पेप्टोन्स। मतलब पेप्टोन्स क्या है, more than ten amino acids वाली छोटी छोटी क्या होती हैं, स्मॉल चेन्स होती हैं किसकी, अमाइनो एसिड्स की, तो उनको हम कहते हैं पेप्टोन्स। जबकि हमारे पास पेप्टोन्स फर्दर जब हाइड्रोलाइज होंगे, टूटेंगे और भी स्मॉल चेन्स के अंदर, तो उनको हम कहते हैं पेप्टाइड्स। मतलब वो छोटे छोटे पेप्टाइड्स होते हैं जिनमें वो बिल्कुल थोड़े अमाइनो एसिड्स होते हैं, जो कि फिर फाइनली हाइड्रोलाइज होते हैं, टूटते हैं इंडिविजुअल अलग अलग अमाइनो एसिड्स के अंदर। बहुत ज़्यादा अमाइनो एसिड्स वाला protein है, वो अलग अलग एक एक अमाइनो एसिड्स में डायरेक्ट तो नहीं टूटेगा ना, सबसे पहले उससे हमारे पास छोटी छोटी चेन्स बनेंगी। तो पहले हमारे पास more than ten amino acids वाली चेन बनती है जिनको पेप्टोन्स कहते हैं, जो कि फ्यू अमाइनो एसिड्स, थोड़े अमाइनो एसिड्स वाले पेप्टाइड्स के अंदर टूटती हैं और फाइनली पेप्टाइड से हमारे पास अमाइनो एसिड्स अलग अलग हो जाते हैं।